आप जानते हैं कि नए लोकसभा चुनाव में अब अधिक समय बचा नहीं है। राजनीतिक गतिविधियाँ इधर काफ़ी तेज हो गई हैं। दिल्ली में नीतीश कुमार अपनी राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक कर रहे हैं। राहुल गांधी फिर से एक न्याय यात्रा शुरू कर रहे हैं। पहले भारत जोड़ रहे थे और इस बार न्याय यात्रा शुरू कर रहे हैं। और ये न्याय यात्रा का फलसफा क्या है, दर्शन क्या है, फिलोसफी क्या है, इस पर भी जरा बात करेंगे, समझने की कोशिश करेंगे। इसके अलावा अलग-अलग राज्यों में जो इंडी अलायंस के घटक दल हैं, वो जो अपनी पोजिशनिंग कर रहे हैं, जो उनकी पोस्चरिंग है, उस पर भी जरा नज़र दौड़ाएंगे। हो क्या रहा है अलग-अलग राज्यों में। महाराष्ट्र से जो सुर सुनाई दे रहे हैं वो थोड़े से ज़्यादा कर्कश हैं। ममता बनर्जी ने तो कह ही दिया है कि यहाँ तो हमारा सीधा भारतीय जनता पार्टी से मुकाबला है, हम तो सीट शेयरिंग नहीं करेंगे। यानी वाम दलों और Congress के साथ उनका कोई गठबंधन पश्चिम बंगाल में नहीं होगा। बाकी राज्यों में वो ममता बनर्जी को अगर कुछ सीट देना चाहते हैं तो वो उसके लिए तैयार है। इसी तरीके से अरविंद kejriwal कह ही चुके हैं कि पंजाब और दिल्ली की तरफ तो Congress देखे भी ना। इधर नीतीश और लालू यादव में ही सींग भिड़े हुए हैं। तो हम ये जानने समझने की कोशिश करेंगे कि लोकसभा चुनाव एकदम बिल्कुल सिर पर आ गए हैं और चार बैठकों के बाद भी जो India alliance common minimum programme तय नहीं कर पाया, अपना संयोजक तय नहीं कर पाया, सीट शेयरिंग तय नहीं कर पाया, यहाँ तक के लोगो भी तय नहीं कर पाया, वो क्यों बार-बार बैठक कर रहा है, क्यों पब्लिक को भ्रमित करने की कोशिश कर रहा है और इसका भविष्य है क्या? तो मेरे साथ बहुत ही आपके जाने पहचाने चेहरे Vijay Sardana साहब जुड़ रहे हैं, उनको जोड़ करके इस चर्चा को आगे बढ़ाते हैं। विजय जी नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका।
नमस्कार सर।
विजय जी, नीतीश कुमार दिल्ली में राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक बुलाते हैं। एक दिन पहले तक नीतीश कुमार भी, ललन सिंह भी, उनकी पार्टी के प्रवक्ता भी दोनों कान हाथ में लेकर के कहते हैं कि नहीं नहीं अध्यक्ष नहीं हटाया जा रहा, अध्यक्ष हट गया। और अब तमाम तरह की कथा कहानियां जो हैं इस समय इलेक्ट्रॉनिक मीडिया और सोशल मीडिया पर तेज गति से दौड़ रही हैं कि साहब ललन सिंह ने बगावत करने की कोशिश की थी लालू यादव के साथ मिलकर के, इनकी कुर्सी उलटने की, तख्ता उलटने की कोशिश की थी, तेजस्वी को मुख्यमंत्री बनाने की साजिश थी और खुद लालू के सहयोग से राज्यसभा जाने की तैयारी कर रहे थे, इसलिए उनको नीतीश बाबू ने चलता कर दिया। अब नीतीश बाबू को का जो कैरेक्टर है कुल मिलाकर के राजनीतिक चरित्र है, उससे तो हम और आप अवगत हैं, हमारे दर्शक भी अवगत हैं। जॉर्ज फर्नांडीज, शरद यादव से लेकर के आरसीपी सिंह और किन किन के नाम गिनाएँ जिनको इन्होंने समय समय पर यूज़ किया, मिसयूज़ किया और फिर लात मार करके बाहर निकाल दिया। एक तो मैं इस पर टिप्पणी चाहूँगा कि ये जो इंडी अलायंस के घटक दल हैं, इन्हीं के बीच में जूतम पेजार की नौबत आ रही है, तो ये क्या आगे बढ़ेंगे, क्या सीट शेयरिंग होगी, क्या ये नरेंद्र Modi जैसे प्रमाणिक नेतृत्व को चुनौती देंगे?
ओंकार जी, सबसे पहले आपको और सभी दर्शकों को मेरा प्रणाम।
जी, बहुत स्वागत।
सर, मुझे तो उस व्यक्ति की सोच पे तरस आता है जिसने इंडी अलायंस की कल्पना की थी, क्योंकि इंडी अलायंस अगर आप देखें, ये 28 दलों में लोग हैं कौन से, इन अगर इनके सबके डीएनए देखें तो कहीं ना कहीं ये एक में जाके जुड़ते हैं। इन सब की गंगोत्री तो Congress ही थी। या तो ये Congress से निकले थे या Congress में मिले मिले या उसके साथ गठबंधन किया और फिर अलग हुए। ये कहीं ना कहीं अपनी जिंदगी में Congress के साथ किसी ना किसी रूप में ये जुड़े थे। अगर इन लोगों में इतनी, जिसे कहते हैं ना कि टॉलरेंस होती, आजकल वो टॉलरेंस वर्ड हिंदुस्तान में की politics में बहुत चलता है, अगर इनमें एक दूसरे को बर्दाश्त करने की या टॉलरेंस होती तो ये अलग ही क्यों होते सर? ये इसलिए अलग हुए कि ये सब महत्वाकांक्षी नेता हैं, सबको सत्ता चाहिए, सबको टैक्स पेयर के पैसे पे सुख भोगना है, और उसके लिए इनका सिद्धांत एक ही है कि बांटो और राज करो। इनकी पूरी जो स्ट्रेटेजी थी वो ये थी कि Congress बहुत बड़ी पार्टी है, हम बिहार में अपना गुट बांट लेंगे, बंगाल में अपना कर लेंगे, महाराष्ट्र में अपना कर लेंगे। हर जगह इन्होंने कास्ट के बेस पे, रिलीजन के बेस पे, लैंग्वेज के बेस पे, अपनी कुछ और मान्यताओं के बेस पे इन्होंने Congress के टुकड़े किए और ये अपने अपने सूबे के छत्रप बन गए। ये तो इन सबका इतिहास रहा है। अब इनको अचानक याद आया कि यार देखो, अगर bjp या Modi से लड़ना है तो इकट्ठे होना पड़ेगा। ये पॉसिबल कैसे है सर? जिसको आपने काट दिया, जिससे जड़ें आपने काट ली, पूरी जिंदगी जिसने आपको कोसा, पब्लिक में आपने ये कह के अपना अलग पार्टी बनाया कि देखिए Congress भ्रष्ट थी, नकारा थी, इनकॉम्पिटेंट थी, काम नहीं करती थी, इसलिए बिहार की भलाई के लिए, बंगाल की भलाई के लिए, तमिलनाडु की भलाई के लिए वगैरह वगैरह हम लोगों ने अपनी अलग पार्टी बनाई है और हम Congress और bjp दोनों से इक्वी डिस्टेंस रहे। यही तो पूरी राजनीति थी। अगर ये शुरू में ही विधानसभा में भी मिलकर लड़ लेते तो जनता ये कहती फिर दो की क्या जरूरत है, एक को ही दे दो ना यार।
जब ये घूम फिर के मिलना ही है इनको, एक दूसरे की गोदी में ही बैठना है, तो फिर एक ही को दे दो, तो इनका वजूद वहीं खत्म हो जाता। तो जनता ये सब समझती है, देखती है। पहले तो पत्रकार लोग थे शायद जो अखबारों में लिखते थे, जनता उसी से ओपिनियन बनाती थी। अब तो ये पूरा सोशल मीडिया का जमाना है। आपको बंगाल में क्या हो रहा है रोज खबर आ जाती है, बिहार में क्या हो रहा है रोज खबर आती है, चाहे दिल्ली का अखबार छापे या ना छापे, दिल्ली में सबको पता है। इस पूरी स्थिति के अंदर अब मेरे को तो ये लॉजिक कहीं से भी फिट नहीं बैठ रहा, और मैं तो पहले दिन से बोल रहा हूं कि ये फिजिबल ही नहीं है। ये तो मतलब ये जिसे कहते हैं ना अपोजिट पोल्स हैं एक दूसरे के, और ये बड़ा विचित्र है कि एक दूसरे को पूरी जिंदगी कोसने वाले कहेंगे अब हम मिलके एक साथ बैठेंगे। चलिए सर, सत्ता के लिए आप एक दूसरे को देख के मुस्कुरा भी दें, अंदर से तो गाली दिए बगैर गुजारा नहीं। और पूरी जिंदगी आपने कैडर इस बेस पे खड़ा किया कि देखो आपको Congress से लड़ना है, आपको bjp से लड़ना है, आपको समाजवादी से लड़ना है, आपको लालू जी से लड़ना है, आपको नीतीश से, यही कह के तो आपने आज तक कैडर खड़ा किया था। उनके डीएनए में जिसको कहते हैं ना ब्रेन वॉशिंग, रेडिकलाइजेशन तो आपने ही किया था ना उन सबका। अब आपने ही अपने कैडर का रेडिकलाइजेशन किया, अब आपको कुर्सी चाहिए तो आप चाहते हो कैडर वो जो जिसको आपने रेडिकलाइज किया वो सब गिले शिकवे भूल जाए और आपके पीछे एकदम भेड़ की तरह चलने लग जाए। क्या कैडर इतना नालायक और नकारा है क्या सर हिंदुस्तान का? मतलब कैडर का मतलब आम आदमी, कि आप उसको जैसे चाहो वैसे हाँक लोगे। मतलब ये कौन सी दुनिया में है हमारे नेता, उनको ये लगता है कि देश की जनता इन 20, 25, 50 गडरियों के हिसाब से चलेगी। कहाँ है ये, कौन सी दुनिया में है सर ये? इनफैक्ट जो इनके कैडर हैं, जिनको इन्होंने आज तक अपने साथ जोड़ा ये कह के कि ये सारी विरोधी पार्टियां हैं, मुझे लगता है सबसे पहले तो उन कैडर को इनका साथ छोड़ना चाहिए, क्योंकि ये लोग तो स्वार्थ के लिए सत्ता पे रहे हैं। कैडर को क्या मिलेगा सर? इनमें से कोई मंत्री बन जाएगा, कोई शायद पीएम बन जाएगा, कोई सीएम बन जाएगा। ये तो सब टैक्स पेयर के पैसे पे गाड़ी, बंगला, कुर्सी लेके ऐश कर लेंगे। कैडर को क्या मिलेगा? जिसने बेचारे ने पड़ोसी को जिंदगी भर गाली दी, अब वो उसके जाके गले में माला डाल के कहेगा चल यार हम तो भाई भाई हैं। तो क्या कभी पॉसिबल है क्या सर हिंदुस्तान? तो मुझे लगता है कि जिसने भी ये सोच बनाई थी, हाँ ये हो सकता था कि ये पहले बनाते कॉमन मिनिमम प्रोग्राम कि देखिए हम लोगों का एजेंडा है, हिंदुस्तान में आजकल ये समस्याएं हैं, फॉर एग्जाम्पल महंगाई की समस्या है, हमारा ये प्रस्ताव है, ये आपकी बेरोजगारी की समस्या है, ये हमारा प्रस्ताव है, फॉरेन पॉलिसी में हमारा ये प्रस्ताव है, इकोनॉमिक डेवलपमेंट में हमारा ये प्रस्ताव है। पहले ये जनता के सामने प्रस्ताव रखते, और फिर ये कहते हैं कि देखिए ये प्रस्ताव हम पाँच पार्टियों ने मिलकर बनाया है या दो ने मिलकर बनाया है, अब हम निमंत्रण दे रहे हैं उन सभी पार्टियों को जो इस प्रस्ताव के साथ खड़ा होके और मिलके चुनाव लड़ना चाहता है। तो इसमें एक लॉजिक समझ में आता है कि सब एक कार्य नीति पे साथ आ। यहाँ तो कल ममता जी ने साफ बोल दिया कि ना नीति है, ना नेतृत्व है, ना रणनीति है और ना ही कोई एक्शन प्लान है, लेकिन हम पूरे देश में चुनाव लड़ेंगे। अब उन्होंने तो बड़ी गंभीरता से कहा, लेकिन इसके पीछे जिसे कहते हैं ना एक तंज था कि हम डायरेक्शन लोग हैं, हमें खुद कुछ नहीं पता कि हमको जाना किधर है, हम एक्चुअली चौराहे पे खड़े हैं लेकिन हम चल दिए, कहाँ जाना है ये मत पूछो, हम जा कहाँ रहे हैं, बस हम चल दिए। अब हम घर जा रहे हैं, खड्डे में जा रहे हैं, खाई में गिरने जा रहे हैं या समुद्र में जा रहे हैं, ये मत पूछो हमसे, लेकिन हम चल दिए। ये स्थिति आज इनकी।
विजय जी, जब ये दिल्ली में चौथी बैठक करने वाले थे, उससे ठीक पहले Modi और शाह की सरकार ने, केंद्र सरकार ने काफ़ी इनको यूनाइट करने की कोशिश की। कुल मिलाकर के दोनों सदनों के 143, बाद में 147 एमपी जो है वो सस्पेंड किए गए। तब लगा था कि कम से कम इस घटना के बाद तो सारे एकजुट हो जाएँगे, संकल्पबद्ध होंगे और अलग-अलग राज्यों में भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ एक-एक प्रत्याशी देने पर सहमति हो जाएगी। यानी प्रधानमंत्री तो चाहते थे कि एक मजबूत इंडी अलायंस बने भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ, ताकि अलग-अलग राज्यों में जो वोटों का ध्रुवीकरण है जरा वो ठीक तरीके से हो जाए। लेकिन हम तो देख रहे हैं कि ये तो Modi और शाह की जो रणनीति थी उसमें भी पलीता लगाने पर आमादा है। मतलब इकट्ठे ही नहीं हो रहे हैं। सरकार तो चाहती है कि ये इकट्ठे हो जाएं,
बात वही है ना सर, मैं फिर एक उदाहरण दूँगा, शायद हमारे दर्शकों को याद आ जाएगा। सर, कभी आपने तरबूजों के गुच्छे देखे? ये सब तरबूज हैं, ये सब तरबूज हैं।
संभव नहीं।
बहुत बड़ा ईगो अंदर से खोखले, ना पार्टी है, ना कार्यक्रम है, ना कोई सोच है, लेकिन ईगो इतना बड़ा है कि हम प्रधानमंत्री से भी बड़े हैं, क्योंकि तभी तो ये देश के प्रधानमंत्री के बारे में अपशब्दों का इस्तेमाल करते रहते हैं, जैसे कि वो एक जूनियर पोजीशन हो और इनकी पार्टी देश से भी बड़ी पार्टी हो गई हो और ये जो चाहे देश के इलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर के बारे में कुछ भी बोले, बाकी संवैधानिक संस्थाओं के बारे में कुछ भी बोले। तो ये थे तरबूज।
Modi ji को पता है कि ये सब तरबूज हैं, ये गुच्छा नहीं बन सकता, लेकिन फिर भी उन्होंने कहा यार कोशिश तो करो, एक बार ट्राई तो करो, तुम अपना ईगो साइड में रख के शायद तुम लोग इकट्ठे हो जाओ। लेकिन सर Modi जी भी तो पॉलिटिशियन है ना, वो भी इनकी रग रग जानते हैं। ऐसा तो है नहीं कि वो इनके डीएनए को नहीं पहचानते, उनको भी पता है कि कौन कहाँ किसके आगे अटकेगा। और ये तो अमित शाह जी ने एक अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा था, अपनी प्रेस वार्ता में, जब किसी चैनल के ऊपर वो इंटरव्यू दे रहे थे कि साहब इंडी अलायंस आपके सामने एक बड़ी टक्कर देगा, तो क्या भैया है कहाँ इंडी अलायंस? सारी जगह तो वन टू वन ऑलरेडी टक्कर हो रही है, और जहाँ इंडी अलायंस बनना चाहिए वहाँ अलायंस ऑलरेडी है। जैसे उन्होंने बिहार का एग्जाम्पल दिया, महाराष्ट्र का एग्जाम्पल दिया, केरल का एग्जाम्पल दिया कि यहाँ तो ऑलरेडी अलायंस है। और जहाँ पे जम्मू कश्मीर, और जहाँ पे इंडी अलायंस के साथ सीधी टक्कर है, वहाँ अलायंस में इनको कोई घुसने नहीं देगा।
जम्मू कश्मीर।
आज अब आपने ममता जी की बात करी, मैं तो बहुत पहले से कह रहा हूँ कि kejriwal को कभी भी गठबंधन मंजूर नहीं होगा। आप कुछ भी उसको फॉर्मूला दे दो, अगर उसको मान लीजिए आज पंजाब में सात आठ सीटें, दिल्ली में सात सीटें, पंजाब की दस बारह सीटें जो भी हैं, अठारह उन्नीस बीस सीटें जो भी दिल्ली पंजाब की हैं, इनको तो वो हाथ लगाने नहीं देंगे। वो कहेंगे अब इसके अलावा बताओ कि इंडी, इंडी अलायंस में आने से आम आदमी पार्टी को कितनी सीटों का फायदा हुआ? क्या हम 25 पे लड़ रहे हैं, क्या हम 40 पे लड़ रहे हैं, क्या हम 50 पे लड़ रहे हैं? kejriwal का इंटरेस्ट उसमें है, उसका ये इंटरेस्ट नहीं है कि 20 में से मैं कितनी बांटूं। इस गलत फहमी में ना kejriwal है, ना 42 सीटों में ममता बनर्जी कुछ देना चाहती हैं, ना तमिलनाडु में। अब मुझे बताइए सर, क्या डीएमके चाहेगा कि वो Congress को, देखो डीएमके अगर कोalition में आता है तो किसको सीट देगा? Congress ही तो है वहाँ पे। तो जिसके खिलाफ उन्होंने पूरी जिंदगी Congress के खिलाफ ही तो खड़ी की सर। डीएमके मूवमेंट क्या था? वो तो शायद पूरा का पूरा Congress के खिलाफ रहा।
बिल्कुल।
और वो उनको ये कहें कि अच्छा ऐसा है, अब हम इंडिया अलायंस के हैं तो तुम एक काम करो, 10 सीटें यहाँ से तमिलनाडु से खड़ी कर दो। कभी स्टालिन ये मतलब सपने में भी सोच सकते हैं कि मैं ये इस चीज का डोनेशन देने वाला हूं 10 सीटों का Congress को? सब पॉसिबल ही नहीं। तो मुझे नहीं लगता कि इस इंडिया अलायंस का कोई फ्यूचर है। इसीलिए ये अखबारों में जरूर शोर मचाते रहे कि हम बैठेंगे, हम ये करेंगे, हम वो करेंगे, पॉसिबल ही नहीं है सर। ये अब सबसे बड़ी बात मैं आपको एक ही चीज बोलता हूं सर, इनको मीटिंग करनी है, कौन किसको इनविटेशन भेजेगा?
<laughs>
मेरे को बताओ कि क्या चिट्ठी Congress से जाएगी जिसमें नीचे राहुल गांधी के सिग्नेचर होंगे कि I hereby invite you come to this place for the meeting? आधे लोग खड़े हो जाएँगे कि यार ये कौन होता है आदेश देने वाला? क्या खड़गे साहब करेंगे? तो वो लोग पूछेंगे खड़गे साहब आप किस हैसियत से कर रहे हो? सर दुख की बात यह है कि छह महीने में ही एक कन्वीनर भी नहीं बना पाए।
अगर ये किसी एक को कन्वीनर बना देते ना कि भाई ये एक सेक्रेटरिएट बना रहे, सबसे पहले काम तो कोऑर्डिनेशन है ना, कोऑर्डिनेशन कमेटी तो बना लेते, कोऑर्डिनेशन सेक्रेटरिएट तो बना लेते कि यार हमने एक मिस्टर एक्स वाई जेड को कन्वीनर बना दिया है और ये सबसे इनफॉर्मली बात करके फिर फॉर्मल मीटिंग जब भी बुलानी होगी ये एक मेल डाल देंगे या व्हाट्सएप ग्रुप बना लेंगे, उसमें कह देंगे यार इस तारीख को इतने बजे मिलना है और अपने अपने एजेंडा के पॉइंट दे दो। ऑफ द रिकॉर्ड बात होगी। सर ये मिलते कितनी देर है? तीन घंटे, दो घंटे, लंच से पहले एक दो घंटे, लंच के बाद एक दो घंटे। और मेन पर्पज इनका होता है प्रेस कॉन्फ्रेंस, इनका जो एजेंडा होता है वो प्रेस कॉन्फ्रेंस होता है। लेकिन जब वो दो घंटे की मीटिंग होती है, उस दो घंटे की मीटिंग में अगर इनको कंक्लूजन करना है तो उससे पहले कम से कम दो से चार दिन की इनको बैकडोर मीटिंग करनी होगी, मुद्दों को क्लियर करना होगा, कंक्लूजन करना होगा, उसका ड्राफ्ट बना के वर्चुअली इनफॉर्मली सारे लीडर्स का कंसेंट लेना होगा, फिर फाइनल ड्राफ्ट ले जाके मीटिंग में उस पे जिसे कहते हैं ना फॉर्मेलिटी के रूप में चर्चा होगी और फिर प्रेस के सामने सारे साइन कर देंगे कि ये देखो जी कॉमन डिक्लेरेशन हम लोगों ने साइन कर दिया। लेकिन ऐसा नहीं होगा कि आपने तीन घंटे की मीटिंग बुलाई और आप कहोगे देखो आज का पहला एजेंडा ये है लोगो, और ममता जी बताओ लोगो कैसा होना चाहिए, kejriwal आप बताओ लोगो कैसे होना चाहिए, मान साहब आप बताओ लोगो कैसे होना चाहिए, स्टालिन साहब आप बताओ लोगो कैसे होना चाहिए। आप तीन महीने तीन सर इस तरह से अगर आप करेंगे तो आपको तीन घंटे में तीन लाइनें नहीं मिलेंगी। ये सब काम होता है बिहाइंड द सीन, इसके लिए सेक्रेटरिएट होते हैं, वो इन्होंने बनाया नहीं। इन्होंने बस एक ही लिस्ट निकाली थी आज तक कि कितने चौदह पत्रकारों को बैन करना है, जिसको जिसकी शक्ल पसंद नहीं आई उसने नाम दे दिया, उन्होंने अनाउंस कर दिया, काम खत्म हो गया। तो ये इसके अलावा इन्होंने कुछ किया नहीं, तो मुझे लगता है ये बड़ी विचित्र स्थिति में है, इसका कुछ नहीं होगा सर। और जैसे जैसे टाइम निकलेगा वैसे वैसे इनका ब्लड प्रेशर बढ़ेगा। ममता जी ने तो इसीलिए कहा था कि भाई इकतीस तारीख तक जो फैसला करना है करो, क्योंकि फिर पूरा जनवरी निकल जाएगा बजट में, फिर एक फरवरी को बजट अनाउंस हो जाएगा, फिर उसके बाद आप बजट की चर्चा करेंगे, फिर आपका विधान अपना लोकसभा का सत्र आएगा, राज्यसभा का सत्र आएगा, फिर आपको अपने स्टेट्स के बजट भी बनाने, क्योंकि आप तो रूलिंग पार्टी में है ना सर, ये सारे अपोजिशन वाले तो है नहीं कि इनको सब चुनावी सोचना है। ममता जी को अपना स्टेट का बजट भी देखना है, kejriwal को बजट देखना है, भगवंत मान को बजट देखना है, डीएमके को बजट देखना है, सबको अपने अपने स्टेट की प्लानिंग करनी है, कंसल्टेशन करने हैं, बजट प्लानिंग करनी है, प्रोग्राम्स का एग्जीक्यूशन देखना है, और भी बहुत काम है इन सबके पास। और फिर चुनाव की तैयारी भी करनी है, और फिर इनके पास टाइम नहीं है कि हम बैठ के गठजोड़ करें, क्योंकि इनको अपने अपने कैडर को तैयार करना, अगर ये अभी से अपने अंदर के लोगों को नहीं बताएंगे कि कौन सी सीट हम किसको दे रहे हैं, तो वो जाके तैयारी कैसे करेंगे? तो ये तो सर बहुत, ये तो बहुत लेट हो गए टू बी ऑनेस्ट। जैसे मध्य प्रदेश में bjp ने कहा था, जब उन्होंने कहा कि bjp का ये सफलता का राज्य क्या है, आपने तो ये घोषणा की थी, उन्होंने कहा सर दो साल से तैयारी चल रही।
विजय जी हम्म।
जब विधानसभा में ऑर्गेनाइजेशन के लेवल पे दो साल से तैयारी चल रही हो, तो राष्ट्रीय चुनाव में कब से तैयारी चल रही होगी सर? तो bjp तो ऑन ट्रैक है, अभी इनको यही नहीं पता कि सीट कौन सी है, तो ये कब इकट्ठे होंगे, कब अपनी ऑर्गेनाइजेशन को तैयार करेंगे, फिर ऑर्गेनाइजेशन को क्या बताएँगे क्यों चुनाव चाहिए कि जी हम इकट्ठे लड़ रहे हैं इसलिए वोट दे दो। जनता तो पूछेगी ना किस लिए, कि वो नहीं पता, बस आप वोट दे दो। ऐसे कहीं थोड़ी काम होता।
एक्चुअल में मुझे लगता है कि हम और आप जैसे लोग थोड़ा कंफ्यूज हैं इनकी तैयारियों को लेकर के।
जी सर।
राजदीप सरदेसाई ने पिछले दिनों एक प्रोग्राम में ये कहा है कि राहुल गांधी तो 2034 की तैयारी कर रहे हैं। तो कहीं ऐसा तो नहीं है कि हम लोग ही कुछ कंफ्यूज कर रहे हैं कि ये 2024 के लिए इकट्ठा हुए हैं, कहीं ये इनका प्रोग्राम 2034 का हो?
हाँ, ये हो सकता है सर। अब राजदीप को उन्होंने अंदर की बात बताई होगी, हमारी तो वहां तक पहुंच है नहीं। हम तो सर वही देखेंगे ना जो दिखता है। हम अंतर्यामी भी नहीं है, ना हम उनके कोई बेडरूम पार्टनर हैं कि हमें अंदर की कहानियां पता हो। तो कहने का मतलब है सर कि हाँ, आपकी बात सही है, राजदीप की बात भी बिल्कुल सही हो सकती है, क्योंकि हम लोगों की पहुंच वहां तक नहीं है, कम से मेरी तो नहीं। मैं तो वही बताऊंगा जो सामने दिख रहा है, और सामने दिख रहा है 2024 का चुनाव। और इनकी भाषणों में मैंने अभी तक 2034 नहीं सुना था, अभी तक मैंने इनको 2024 की ही बात सुनी थी। तो मैं तो यही सोच रहा था कि ये दिल जो कह रहे हैं वही दिल में होगा। अब दिल में 34 है, जवान पे 24 है, ये कंफ्यूजन है या ये स्ट्रेटेजी है, ये मुझे नहीं पता।